नमस्कार, मैं हूँ Snehlata, gardening with art and craft channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो लेकर आई हूँ वो है ये mop ka pochha। क्या आपने फेंक दिया? ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी नहीं फेंकोगे। आज मैंने जब इसको बेकार पड़ा देखा तो इस खुरापाती दिमाग में एक आइडिया आया, वही आइडिया आपसे शेयर करने चली आई हूँ। आप क्या सोच रहे हैं कि मैं इसका झूला बनाने वाली हूँ? जी नहीं, मैं लेके आई हूँ एकदम latest idea जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको पता चले कि मैंने क्या बनाया है। बहुत सुंदर चीज़ बनकर आएगी, ये पता भी नहीं चलेगा बनने के बाद कि ये वही पोछा है। ये मैंने पोछे की रस्सियाँ कट कर ली हैं और इसे अच्छी तरह से अब मैं वॉश कर लूँगी। देखिए, ये कट करने में बहुत मशक्क़त करनी पड़ी मुझे। पहले मुझे ये था कि मैं पेचकस की हेल्प से इसे छेद से बाहर निकाल दूँगी, लेकिन ये मुझसे निकल नहीं पाई हैं, इसलिए मैं इसे ऐसे ही कट कर लिया है मैंने। और अब मैं इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी और वॉश करने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, पेचकस से मैंने बहुत मशक्क़त की पर नहीं निकली। ये मैंने तीन बॉटल्स ले ली हैं कोकाकोला की, छोटी-छोटी सी हैं। अब मैं इनका देखिए स्टिकर निकालने वाली हूँ। बहुत ही इजीली ये स्टिकर जो है निकल जाता है और इसमें ऊपर से मैं इनको थोड़ा कट कर लूँगी। आप अपनी सहूलियत से छोटी बड़ी बोतल जितनी भी लेनी हो ले सकते हो। मेरे पास फ़िलहाल ये छोटी बोतल्स पड़ी थी, मैं यही ले रही हूँ। और इनके स्टिकर्स मैंने निकाल लिए हैं। अब मैं इनको ऊपर से हेल कर्द गर्म करके उसकी हेल्प से इनको कट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैं कर्द गर्म कर रही हूँ। अब आराम से मैं इसे कट कर लूँगी। देखिए, तीनों बोटल्स कट कर ली हैं। एक मेरे पास ये सुआ है, इससे मैं पीछे होल कर लूँगी, दो दो तीन तीन इसमें होल बना लूँगी और दो होल्स जो है मैं इसके साइड में भी कर लूँगी। आप इसे बांधना चाहो तो बांध भी सकते हो, लेकिन मैं आपको ये आइडिया दिखाने वाली हूँ बांधने का, मैं इसको नहीं बांधने वाली हूँ। और देखिए, मैंने होल्स कर लिए हैं। अब मैं ले इसे जो ये mop ka pochha था इसके चारों तरफ मेरे पास ये लंबा लंबा सा कपड़े का टुकड़ा पड़ा था, मैं इसको ऊपर से लपेट रही हूँ। इसको बहुत अच्छे से लपेट दिया है। देखिए, अब ये दिखाई भी नहीं दे रहा कि ये पोछा था। और इसके एंड पे मैं इस धागे से अच्छे से बांध दूंगी ताकि ये कपड़ा खुले ना। अब मैंने ये एक्रेलिक कलर ले लिया है और ब्लैक कलर मैंने घोल लिया है। ब्लैक कलर में मैं थोड़ा सा फेविकोल मिक्स कर रही हूँ और थोड़ा सा पानी। फ्रेंड्स, ये जो फेविकोल है इससे कलर इतना ज़्यादा स्टिकी हो जाएगा कि अगर आप इस पे बॉटल्स पे पानी डालो, कुछ भी डालो, ये कलर बिल्कुल भी उतरने वाला नहीं है। ये कलर करने के बाद आपको वार्निश का कोट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, मैंने इसमें फेविकोल मिक्स करके एक ब्लैक कलर कर लिया है बॉटल्स पे। अब मैं थोड़ा वाइट कलर मिक्स करूँगी। वाइट कलर में भी मैं इसी तरह से जो है फेविकोल और थोड़ा सा पानी मिलाऊँगी, क्योंकि फेविकोल से जो कलर है रबड़ जैसा बन जाता है, जिससे कि ये निकलता नहीं है। अगर कितना भी पानी डलता रहे ये निकलता नहीं है। देखिए, मैंने नीचे हाफ पोर्शन पे इस पे मैंने वाइट कलर कर लिया है। अब इसी वाइट कलर में मैं थोड़ा येलो कलर मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि मैंने अब स्किन कलर बनाना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा रेड कलर मिक्स करूँगी तो ये स्किन कलर बन जाएगा। देखिए, येलो कलर मैंने कर लिया है। अब इसी में मैं थोड़ा सा रेड कलर मिक्स करने वाली हूँ। ज़रा सा रेड कलर जब मिक्स हो जाएगा ये बहुत ही अच्छा स्किन कलर बन जाएगा। जो वाइट कलर के ऊपर जो बोतल का हिस्सा बच गया है उस पे मैं ये कलर करने वाली हूँ। ये वीडियो मेरी स्किप हो गई है, इसलिए फ्रेंड्स ये मैं बीच में नहीं लेके आई। अब ये मैंने ये डिस्पोजल जो स्पून होते हैं प्लास्टिक के, लकड़ी के, ये मैंने ले लिए हैं। मेरे पास फालतू पड़े थे। ये मैंने का एक ग्रीटिंग का तो छोटा सा टुकड़ा है ब्लू कलर का, वो ले लिया है। इन स्पून्स को मैं आगे से कट कर लूँगी और थोड़ा सा रेड कलर उसमें और मिक्स करके जो मैंने स्किन कलर मिलाया था उसमें रेड कलर थोड़ा डार्क और बना लूँगी। देखिए, जैसे पिंकिश कलर बना लिया है। अब मैंने इस पे सभी स्पून्स पे कर दिया है। और जो ये ब्लू कलर था ये मैंने इस तिकोनी शेप में कट कर लिया है। अब मैं ग्लू गन की हेल्प से इनके जो है ये मैं पैर बनाने वाली हूँ। देखिए फ्रेंड्स, पैर इनको ऐसे चिपका दूंगी जो स्पून थे, और जो ये ब्लू कलर का मैंने ग्रीटिंग का टुकड़ा लिया था उसको मैंने चोंच की तरह बना के इनकी इनके फेस पे लगा दिया है। और ये मैंने इस जो ये पोचा लिया था उसके ऊपर इन तीनों को बिठा के और मैंने इसको रख दिया है। चिप अब मैं इसमें फ्रेंड्स कोकोपीट डाल रही हूँ। कोकोपीट में मैं इसमें मनी प्लांट की कटिंग्स लगाने वाली हूँ, इसलिए मनी प्लांट की जो कटिंग होती है कोकोपीट में बहुत ही अच्छी से चलती है, इसलिए मैंने देखिए तीनों में कोकोपीट फिल कर ली है अच्छे से। अब मैं कटिंग्स लेके आती हूँ मनी प्लांट की कुछ। आपको कैसा लगा मेरा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स, और आगे शेयर भी करना अपने फ्रेंड्स को। और अगर मेरे वीडियो पे आप नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए मैंने मनी प्लांट की कटिंग ले ली है। अब मैं इनको नोड एरिया से कट करके इनकी जो बीच की स्टेम्स है उसको अलग से निकाल दूंगी, क्योंकि मेरे एक हाथ में फ्रेंड्स मोबाइल है, एक हाथ में से मैं कट कर रही हूँ, इसलिए मेरे से प्रॉपर दिखाया नहीं जा रहा है। ये मैंने कटिंग्स ले ली हैं। अब मैं तीनों में कटिंग लगा दूंगी, अच्छे से लगा के कटिंग फिर मैं इसमें पानी डाल दूंगी। और ये देखिए कटिंग्स लग गई हैं। अब मैं आपको इनको रख के भी दिखाती हूँ मैंने कहाँ रखना है, इसको स्टेयर्स पे लग रखना है। आपको ये कैसा लगा मेरा आइडिया फ्रेंड्स, आप इसे हैंग भी कर सकते हो, क्योंकि मैं इसे स्टेयर्स में रखने वाली हूँ, इसलिए मैंने इस पे जो वूल बांधी थी वो मैंने निकाल दी है। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको स्टेयर्स पे लग रख दिया है। लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.